हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT education में। दोस्तों आज है 27 मार्च और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 27 मार्च 2024 के most important daily current affair के क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। अगर वीडियो पसंद आएगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर करना और अगर चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। शुरुआत करेंगे अपने वही रोजाना के सेगमेंट रिवीजन से। तो रोजाना हम लोग एक दिन पहले का रिवीजन करते हैं एक मिनट में क्विकली वन लाइनर के रूप में, उसके बाद हम लोग डिटेल करंट अफेयर की तरफ बढ़ते हैं। तो कल हम लोगों ने पढ़ा था कि पेरिस ओलंपिक 2024 के उद्घाटन समारोह से रूस और बेलारूस को बाहर निकाल दिया गया है, यानी ये उद्घाटन समारोह में हिस्सा नहीं लेंगे। इसके अलावा विश्व का पहला पूरी तरीके से एआई सॉफ्टवेयर इंजीनियर का लॉन्च किया गया है, जिसका नाम है डेविन एआई। भारत से दो एचएएल निर्मित डॉर्नियर 228 विमान गुयाना खरीदेगा। इसके अलावा संजय मुखर्जी पश्चिम बंगाल के नए डीजीपी नियुक्त किए गए हैं और मेगन नाम का चक्रवाती तूफान उत्तरी ऑस्ट्रेलिया में आया हुआ है। बिलियर्ड्स हॉल ऑफ फेम में शामिल किए गए हैं भारत के दिग्गज बिलियर्ड्स खिलाड़ी पंकज आडवाणी। और अभी हाल ही में जयनाथ पति के द्वारा लिखी गई पुस्तक पहली मगही उपन्यास फूल बहादुर, इसका अभय के ने अंग्रेजी में अनुवाद करके लॉन्च किया हुआ है। इसके अलावा टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 12,000 रन पूरा करने वाले पहले भारतीय बन गए हैं विराट कोहली। और प्रसिद्ध ड्रोन निर्माता कंपनी गरुड़ा एरोस्पेस ने सीमा गश्ती निगरानी के लिए त्रिशूल नाम का ड्रोन लॉन्च किया है। वहीं टी आर्मस्ट्रांग चांगसन को क्यूबा में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। ये टॉप 10 करंट अफेयर के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया है क्विकली एक मिनट में रिवीजन। अब हम लोग डेली करंट अफेयर की तरफ बढ़ेंगे आज के, और वो भी डिटेल में। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, आज लास्ट दिन है फुल रिफंड प्रोग्राम का भी और 80% डिस्काउंट का भी। 80% डिस्काउंट का मौका है और इसमें फुल रिफंड प्रोग्राम के तहत आपके लिए एक ऐसी स्कीम है जिसमें ये सुविधा मिलती है कि MJT के कोई सा भी वीडियो कोर्स को परचेज करो और आपको 72 घंटे का एक ट्रायल मौका दिया जाएगा कि आप 72 घंटों तक ट्रायल करो, कैसी क्लासेज आती हैं, किस प्रकार से पढ़ाया जाता है, क्या-क्या सुविधाएं मिलती हैं। अगर आपको पसंद नहीं आता है तो आप रिफंड मांग सकते हो, बिना किसी क्वेश्चनिंग के आपका रिफंड किया जाएगा। तो आप जो है फुल रिफंड पॉलिसी का फायदा उठाइए। आज लास्ट दिन है, कोई सा भी वीडियो कोर्स अगर आपका MJT का लेना है तो आप जरूर इसको परचेज कीजिए। आज MJT ऐप पर मिलेगा ये सब चीजें, वीडियो कोर्स सेक्शन में जाकर के आप इसका फायदा उठा सकते हो। आगे देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, विश्व रंगमंच दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड थिएटर डे। तो प्रत्येक वर्ष दोस्तों ये मनाया जाता है 27 मार्च को, यानी आज वर्ल्ड थिएटर डे है, विश्व रंगमंच दिवस है। वर्ल्ड थिएटर डे दोस्तों इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट के द्वारा मनाया जाता है, 1961 में जिसकी शुरुआत हुई थी। और देखो ये थिएटर इंस्टीट्यूट ना, जो थिएटर आर्टिस्ट होते हैं उनको समर्पित है।
बहुत सारे ऐसे दिग्गज एक्टर और एक्ट्रेसेस को आप देखते हो जो पहले थिएटर कलाकार थे और थिएटर से आए, ड्रामा स्कूल से आए, तो उन सबको सम्मानित करने के लिए एक प्रकार से एक दिवस है ये। जितने भी थिएटर आर्टिस्ट इंडिया में रहते हैं, बहुत सारे हैं, उन सबको सम्मानित करने के लिए एक महत्वपूर्ण दिवस होता है। तो आईटीआई की अगर बात करें यानी इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट की, तो इसके दुनिया भर में पचासी से ज्यादा सेंटर्स हैं, इसी के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है ये दिवस। ठीक है, आगे बात करते हैं, ये प्रमुख दिवस हैं दोस्तों अभी मार्च महीने के, इनका आप रिवीजन कर सकते हो। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केरल के तट पर समुद्र में खोजे गए आइसोपॉड की नई प्रजाति का नाम किस संस्था के नाम पर रखा गया? तो अभी हाल ही में केरल के तट पर समुद्र के अंदर में एक आइसोपॉड की नई प्रजाति खोजी गई है जिसका नाम इसरो के नाम पर रखा गया है। जी हाँ, इसरो यानी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसी के नाम पर इस नए आइसोपॉड की प्रजाति का नाम रखा गया है। ये कुछ इस प्रकार से दिखती है, समुद्र के अंदर में पाई जाती है। तो इसको अभी नाम दिया गया है ब्रूसथोआ इसरो। तो इसरो जो है इसको समर्पित है, ठीक है ना, सम्मान में दिया जाता है नाम। आप पिछले दिनों में कई नाम ऐसे देख रहे हो, जैसे एक प्रसिद्ध अभी समुद्री स्लग की प्रजाति मिली थी, तो उसमें द्रौपदी मुर्मू जी के नाम पर उसका नाम रखा गया था। ऐसे ही यहाँ पर इसरो के नाम पर ये रखा गया है। अभी आज ही एक और क्वेश्चन है, एक प्रसिद्ध साइंटिस्ट के नाम पर रखा गया है, उसको भी अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे। तो यहाँ पर देखो, केरल के समुद्र तट में खोजे गए इस आइसोपॉड की प्रजाति का नाम रखा गया है। ऐसा क्यों किया जाता है? देखो, जब हम लोग कुछ नई प्रजाति, कुछ नए पौधे, कुछ नए डिसीज, इस सब प्रकार की चीजों को खरीद खोजते हैं ना, तो फिर एक जो प्रसिद्ध फेमस जो अपने साइंटिस्ट होते हैं या बड़े जो व्यक्ति होते हैं या संस्थाएं होती हैं जो कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी करी होती हैं इंडिया के लिए, तो उनको समर्पित कर देते हैं। इससे क्या होता है, उनका नाम समझ लो अजर अमर हो जाता है। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखिएगा, आइसोपॉड की ये अकशेरुकी जीवों का एक समूह आता है, केकड़ा और झींगा जैसे हम लोग लोकप्रिय नाम में कहते हैं, उसी टाइप का एक कीड़ा ये भी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है, चुनाव आयोग ने दिव्यांग व्यक्तियों के लिए हाल ही में कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो अभी चुनाव आयोग ने दोस्तों एक ऐप लॉन्च किया है सक्षम नाम से। ये सक्षम ऐप दिव्यांग व्यक्तियों के लिए और बुजुर्गों के लिए है। ये उनको सक्षम करेगा वहां तक वोट पहुंचाने के लिए। कैसे वोट पहुंचाना, क्या वो लोग जा करके वोट पहुंचाएंगे? नहीं। आपको अगर याद हो तो मैंने आपको बताया था कि वोट फ्रॉम होम स्कीम शुरू की गई है। क्या वोट फ्रॉम होम स्कीम शुरू की गई है? किसके द्वारा? चुनाव आयोग के द्वारा। तो इस बार के लोकसभा इलेक्शन में पहली बार ऐसा होगा जब फीचर दे रहा है चुनाव आयोग कि वोट फ्रॉम होम कर सकते हैं, यानी घर से मतदान कर सकते हैं। तो इस ऐप के जरिए यहाँ पर देखो घर से मतदान करने में काफी ज्यादा सहूलियत आएगी। ये किसके लिए है? लेकिन सब लोग घर से नहीं मतदान कर पाएंगे। ऐसे व्यक्ति जिनकी उम्र पचासी वर्ष से अधिक हो गई हो, यानी कि वो बुजुर्ग हो गए हों। अभी अगर याद हो आपको, कुछ दिन पहले ही मैंने आपको बताया था कि चुनाव आयोग ने ये अस्सी वर्ष से बढ़ा करके पचासी वर्ष किया। पहले अस्सी वर्ष हुआ करते थे, अब ये एज जो है मिनिमम एज लिमिट पचासी वर्ष कर दी है।
अब साथ ही साथ में जो विकलांग हैं, कम से कम 40% बेंचमार्क वाले विकलांग हैं वो, तो ये दो टाइप के लोग जो हैं घर से मतदान कर सकते हैं और इनको इसमें सुविधा मिलेगी सक्षम ऐप, ठीक है ना। और साथ ही साथ इन ऐसे व्यक्तियों को अगर जो जा करके वोट करना चाहते हैं तो उनके लिए परिवहन की सुविधाएं भी दी जाएगी। तो ये दोनों प्रकार की सुविधाएं दी जा रही है जिससे ज्यादा से ज्यादा परसेंटेज ऑफ वोटिंग हो सके। चुनाव आयोग ने ऐसा किया है। चुनाव आयोग के बारे में कुछ चीजें जान लेते हैं। जैसे पिछले दिनों में आपने देखा इलेक्ट्रल बॉन्ड बहुत ज्यादा चर्चे में रहा। इस पर मैंने एक वीडियो आपको दी है इलेक्ट्रल बॉन्ड स्कैम के नाम से, आप उसको जरूर देखिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है। और चुनाव आयोग में दो नए चुनाव आयुक्त आए हैं जिनका नाम है ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू। ये दो नए चुनाव आयुक्त आए हैं भी हाल फिलहाल की नियुक्ति है, क्योंकि एक तो दोस्तों अनूप कुमार पांडे, अनूप चंद्र पांडे और वो तो रिटायर हो गए थे। इसके अलावा अरुण गोयल जो हैं ये इस्तीफा दे दिए थे, तो पूरा पूरा राजनीति में भूचाल आ गया था। तो यहाँ पर दो नई नियुक्ति हुई है। और मुख्य चुनाव आयुक्त तो राजीव कुमार जी पहले से ही हैं, ये 25वें नंबर के हैं, ये आपसे पूछा जाएगा। वैसे चुनाव आयोग की बात करें तो भारतीय संविधान में अनुच्छेद 324 में इसका वर्णन किया गया है। संविधान के भाग की अगर बात करें तो भाग 15 में ये पड़ता है अनुच्छेद, ये बात ध्यान रखना। तीन सदस्यीय है, ठीक है ना। यहाँ पर कुछ और पोर्टल आए हुए हैं जो अभी हाल फिलहाल में लॉन्च किए गए हैं, जिसमें एक तो अभी चुनाव आयोग ने ही लॉन्च किया था, नो योर कैंडिडेट ऐप, ये के वाई सी के नाम से शॉर्ट फॉर्म में जाना जा रहा है, नो योर कैंडिडेट। वो बैंक वाला के वाई सी मत समझिएगा, चुनाव आयोग वाला के वाई सी। इसमें कैंडिडेट जो उम्मीदवार होते हैं उनका पूरा चिट्ठा होता है। पीएम मोदी ने पीएम सूरज पोर्टल लॉन्च किया था, स्मृति ईरानी ने हज सुविधा ऐप लॉन्च किया था, नीति आयोग ने ग्रो पोर्टल लॉन्च किया, भारत सरकार के द्वारा स्वाटी पोर्टल लॉन्च किया गया और महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा ट्रैक चाइल्ड एंड घर पोर्टल लॉन्च किया गया था। ये कुछ अभी हाल फिलहाल में चर्चा में आए प्रमुख ऐप और पोर्टल हैं। हाल ही में इजराइल हमास संघर्ष के प्रत्युत्तर में भारतीय नौसेना ने कहां पर ऑपरेशन संकल्प शुरू किया है? तो इंडियन नेवी ने अभी हाल ही में हिंद महासागर में दोस्तों ऑपरेशन संकल्प शुरू किया है। अभी इजराइल हमास जब से संघर्ष चल रहा है, कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, तब से बहुत सारी ऐसी अजीब अजीब सी घटनाएं देखने को मिली हैं समुद्री लुटेरों वाली। कई जगहों पर जो कार्गो शिप्स होते हैं अपने, वो जब्त कर लिए जाते हैं, किडनैप कर लिए जाते हैं लोगों को, नागरिकों को, या फिर कोई अगर जो क्रू मेंबर्स होते हैं उनको किडनैप कर लिया जाता है समुद्री लुटेरों के द्वारा। ऐसी बहुत सारी घटनाएं देखने को मिली पिछले दिनों में, जिनमें से एक बहुत ही फेमस अभी हुआ था एमवी रुएन नाम का, से आ रहा था, उसमें सोमालिया के पास में उसमें जो है कैद कर लिए गए थे समुद्री लुटेरों के द्वारा। तो इंडियन नेवी के मार्कोस कमांडो ने जाकर के वहां पर इसको छुड़ाया था और पूरी दुनिया ने प्रशंसा की थी भारतीय नौसेना की। तो ऐसे बहुत सारे मामले अभी आए हैं देखने में हाल फिलहाल में, जब जहाजों को समुद्री लुटेरों के द्वारा किडनैप कर लिया जा रहा है। और ये अभी केवल जब से इजराइल हमास संघर्ष शुरू हुआ ना, तब से बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। इसलिए इससे निपटने के लिए ऑपरेशन संकल्प नाम से एक अभियान, एक प्रकार का प्रोग्राम लॉन्च किया है भारतीय नौसेना ने हिंद महासागर में, जिसमें हिंद महासागर भर में ऐसी कोई भी घटना होती है तो जा जा करके सबको छुड़ाने का यहाँ पर जिम्मेदारी लिया है। इससे ना अपनी वैल्यू बढ़ती है, अपनी साख बढ़ती है भारतीय नौसेना की, कि भारतीय नौसेना देखो कितनी ज़्यादा मजबूत है, पावरफुल है। अमेरिका जैसे देश जो है जो नहीं आए यहाँ पर बचाने, यहाँ पर भारत पहुंचा। तो ऐसी और कोई घटनाएं ना हो इसके लिए ऑपरेशन संकल्प चलाया जा रहा है। अगला, हाल ही में ऑस्ट्रेलियाई ग्रैंड प्रिक्स F1 रेस 2024 किसने जीता? तो दोस्तों ग्रां प्री फार्मूला वन रेस, ये बहुत ही फेमस रेस होती है दुनिया में। तो ऐसे में ऑस्ट्रेलियाई ग्रैंड प्रिक्स जो F1 रेस है उसको जीत लिया है कार्लोस सैंज ने। देखो मैक्स वर्स्टैपन तो बहुत ही स्टार खिलाड़ी हैं, नो डाउट, ये बहुत जबरदस्त खेलते हैं और बहुत ही ज्यादा मेडल जीतते हैं। दो सीजन से ये वर्ल्ड चैंपियन भी रहे हैं। इस बार इनके रेस में क्या हुआ कि इस बार इनकी गाड़ी में लग गई आग, इसलिए ये वही वाली बात हो गई कि जैसे कि कार्लोस सैंज टॉप क्यों किए, टॉप इसलिए किए क्योंकि टॉपर जो था वो आया नहीं था, ये बात थी। तो यहाँ मैक्स वर्स्टैपन जो है इनकी गाड़ी में आग लग गई तो बहुत जल्दी ये बाहर हो गए थे और फिर कार्लोस सैंज ने जीत लिया। अच्छा, एक चीज और हुआ, कार्लोस सैंज जो है ना ये फेरारी कंपनी से हैं, फेरारी के ड्राइवर हैं, और जो मैक्स वर्स्टैपन है वो रेडबुल के हैं। तो रेडबुल में ये जीतते थे या इनके दूसरे वाले जो हैं वो सब जीत लिया करते थे, लेकिन इस बार फेरारी ने जीता हुआ है। तो फेरारी जो है रेडबुल की जो जीत है उसको भी समाप्त कर दिया है अभी के लिए। तो ऑस्ट्रेलियाई ग्रां प्री F1 रेस इन्होंने जीत लिया है, ठीक है जी। इससे पहले सऊदी ग्रां प्री जो हुआ था सऊदी अरब वाला, उसको मैक्स वर्स्टैपन ने ही जीता था। अगला, साल भर में कुछ 23-24 के आसपास में रेस होती हैं टोटल। एक और चीज देखो, जो भी हमारे बैचेज हैं, जो नए और अपडेटेड बैचेज हैं, उनको आप यहाँ पर देख सकते हो। इनमें से अगर कोई सभी ज्वाइन करना है तो जैसा कि मैंने आपको बताया, आज बेहतरीन मौका है, अंतिम मौका है इस ऑफर का फायदा उठाने का। अगर आपको कोर्स नहीं पसंद आता है, कोई भी परचेज करते हो तो बहत्तर घंटों के अंदर उनमें से एक का रिफंड प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। MJT ऐप पर ये वीडियो कोर्सेज मिलेंगे, वीडियो कोर्स सेक्शन में जाइएगा, कोई भी डाउट है, कोई भी और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो इस नंबर पर व्हाट्सएप आप कर सकते हैं। मैं आपसे कहता हूँ एक बार ट्राई जरूर करो MJT की कोर्स, दिल खुश हो जाएगा आपका। सबसे ज़्यादा कम कीमत पर सबसे बेहतरीन कंटेंट के साथ आपके सामने कोर्स लाया गया है। हाल ही में इंडियन स्टील एसोसिएशन के नए अध्यक्ष कौन चुने गए? तो दोस्तों इंडियन स्टील एसोसिएशन के नए अध्यक्ष बन गए हैं नवीन जिंदल। नवीन जिंदल जो हैं ये जिंदल ग्रुप के, जिंदल जो ग्रुप है, Jindal steel and power JSP के नाम से जो ज़्यादा फेमस है, उसके अध्यक्ष हैं वर्तमान में। और इनको भारतीय इस्पात संघ का यानी कि इंडियन स्टील एसोसिएशन का नया अध्यक्ष बनाया गया है। जैसे अभी मैंने कल भी आपको बताया था ना, एसोसिएशंस होते हैं बहुत सारे, तो ऐसे ही एक एसोसिएशन यहाँ पर इस्पात का है, यानी स्टील इंडस्ट्री का है। इस एसोसिएशन में पैंसठ परसेंट प्रतिनिधि आते हैं, मतलब जितना भी भारत भर में कच्चा इस्पात या कहें कि रॉ स्टील जो उत्पादन होता है, प्रोड्यूस होता है, उसका 60 परसेंट हिस्सा जहां जहां से प्रोड्यूस होता है उसके मेंबर्स इस एसोसिएशन के मेंबर हैं। तो पैंसठ परसेंट भाग का ये प्रतिनिधित्व कर रहा है एसोसिएशन, जिसकी अध्यक्षता आप करेंगे नवीन जिंदल। किसकी जगह पर आए हैं? दिलीप ओमान की जगह पर आए हैं। क्लियर है ना? आगे अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय वैज्ञानिक के नाम पर एक क्षुद्र ग्रह का नाम रखा गया? तो देखिए अभी मैंने बताया था कुछ देर पहले ही कि नाम जो है वो ट्रिब्यूट करने के लिए दिए जाते हैं, सम्मानित करने के लिए एक प्रकार से। तो यहाँ पर एक प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक हैं जयंत मूर्ति जी, इनके नाम पर एक क्षुद्र ग्रह का, एक एस्टेरॉइड का नाम रखा गया है। आगे बढ़ूं, कुछ भी बताऊं इससे पहले जान लो एस्टेरॉइड होते क्या हैं। एस्टेरॉइड क्षुद्र ग्रह एक छोटे छोटे ग्रह है, समझ लो बहुत ही क्षुद्र ग्रह हैं। क्षुद्र मतलब होता है सूक्ष्म, छोटा। तो ग्रह है, ग्रह की सबसे मेन परिभाषा ये होती है जो सूर्य का चक्कर लगाता हो। तो ऐसे ही ये क्षुद्र ग्रह भी सूर्य के चक्कर लगाते हैं, लेकिन इनको क्षुद्र ग्रह इसलिए कहते हैं क्योंकि एक तो ये आकार में बहुत छोटे हैं, दूसरा ये जो हैं ये मंगल और बृहस्पति के बीच में ही पाए जाते हैं। तो इनका कोई निश्चित आकार नहीं है, बहुत ही छोटी छोटी मात्रा में है, लेकिन ये भी सूर्य का चक्कर लगाते हैं, तो ये भी ग्रह हुए। अगर ये किसी ग्रह का चक्कर लगा रहे होते तो ये उपग्रह होते। तो क्षुद्र ग्रह जो एस्टेरॉइड्स हैं जो मंगल और बृहस्पति के बीच में पाए जाते हैं, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम पूछा गया एग्जाम में। और दूसरी बात, इसी एक एस्टेरॉइड का नाम जो है जयंत मूर्ति जी के नाम पर रखा गया है, प्रोफेसर जयंत मूर्ति जी के नाम पर। ये है professor Jayant Murthy, Indian scientist हैं और इनके नाम पर एक एस्टेरॉइड का नाम रखा गया है। इसका पूरा नाम है 215884 जयंत मूर्ति। किसके द्वारा नाम रखा गया है? तो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन के द्वारा नाम रखा गया है। यही वो संस्था है पूरे इंटरनेशनल लेवल पर जो ऐसे कोई भी क्षुद्र ग्रह होते हैं या फिर कोई ग्रह होते हैं, कोई नया प्लैनेट ढूंढा जाता है, एक्सो प्लैनेट ढूंढा जाता है, तो उनका जो ऑफिशियल नाम रखता है वो यही रखता है। ठीक है, तो इसी ने अभी ऑफिशियल तरीके से जयंत मूर्ति जी के नाम पर एक क्षुद्र ग्रह का नाम रखा गया रखा है। हाल ही में गवर्नेंस नाउ दसवें पीएसयू अवार्ड्स में हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड को कितने पुरस्कार प्राप्त हुए? तो अभी पब्लिक सेक्टर के अंडरटेकिंग अवार्ड्स जो गवर्नेंस नाउ के द्वारा आयोजित कराई गई, जिसका दसवां संस्करण था, इसमें हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड को एक बार फिर से सम्मानित किया गया है और इस बार इसे तीन कैटेगरी में अवार्ड मिले हुए हैं। हिंदुस्तान शिपयार्ड्स लिमिटेड दोस्तों ये पिछली बार भी पुरस्कार पाए हुए थे, तो अभी इस बार तीन पुरस्कार इसे मिला है इस बार, ठीक है ना, दसवें संस्करण में तीन कैटेगरी में किसमें किसमें मिला है। एक तो सीएमडी लीडरशिप अवार्ड मिला है, दूसरा मिला है रिफाइनिंग टेक्नोलॉजी में इनोवेशन, तीसरी कैटेगरी है कर्मचारियों की रीस्किलिंग के लिए। तो इन तीन कैटेगरी में इसे सम्मानित किया गया है हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड। तो शिपयार्ड लिमिटेड है तो नाम से स्पष्ट है, शिपयार्ड्स की एक कंपनी है। शिप जो है जहां पर लगते हैं, जहां पर बनते हैं, मेंटेन होते हैं, उन्हीं को शिपयार्ड्स बोलते हैं।
हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड की बात करें तो 1941 में ये स्थापित हुआ था, विशाखापत्तनम में इसका हेडक्वार्टर है और कोमोडोर हेमंत खत्री जी जो है इसके एमडी और सीईओ है, या कहेंगे अध्यक्षता कर रहे हैं। अगला अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस हाईकोर्ट ने मदरसा शिक्षा अधिनियम को रद्द कर दिया? तो दोस्तों इलाहाबाद हाईकोर्ट की अभी लखनऊ बेंच ने एक बहुत ही बड़ा फैसला सुनाया है। इसने मदरसा शिक्षा अधिनियम को उत्तर प्रदेश में एटलीस्ट बैन कर दिया है, रद्द कर दिया है, इसे असंवैधानिक बताया है। तो यानी कि अब उत्तर प्रदेश में मदरसे नहीं रहेंगे, ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो गए हैं। यहाँ पर देखो, Allahabad high court declare UP board of Madrasa education act unconstitutional. मतलब तो अब क्या होगा, मदरसा के जो स्टूडेंट हैं वो क्या करेंगे, वो अब जो यूपी बोर्ड के, के थ्रू होती हैं परीक्षाएं और जो पढ़ाइयाँ होती हैं उसके तहत आ जाएंगे और उनके तहत ही उनकी स्टडी जो है, एजुकेशन जो है वो कंटिन्यू की जाएगी। ये इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने मतलब उसकी जो लखनऊ बेंच है उसने ये फैसला सुनाया है कि ये जो है, जो मदरसा शिक्षा अधिनियम है 2004, ये संविधान के अनुच्छेद 14, अनुच्छेद 21 और अनुच्छेद 21 का ए, इनके समेत कई अनुच्छेदों को वायलेट करता है। साथ ही साथ में ये विश्वविद्यालय अनुदान आयोग या कहें कि यूनिवर्सिटी जो ग्रांट कमीशन है ना, यूजीसी जिसे आप कहते हो, उसकी अधिनियम की 1956 की धारा 22 का भी ये उल्लंघन कर रहा होता है। इसलिए यहाँ पर इसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित किया गया है और यहाँ पर उत्तर प्रदेश सरकार को कहा गया है कि मदरसों में नामांकित जो छात्र हैं उनको नियमित स्कूली शिक्षा प्रदान किया जाए। ठीक है, तो ये इलाहाबाद हाईकोर्ट का डिसीजन है। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किसको संघ लोक सेवा आयोग का निदेशक नियुक्त किया गया है? यूपीएससी। तो यूपीएससी यानी यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के नए निदेशक बने हैं दोस्तों हंसा मिश्रा। हंसा मिश्रा जो हैं इन्हें नियुक्त किया गया है। ये आईए और एएस हैं। आईए और एएस का क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ Indian audit and account services. तो Indian audit and account services के 2010 बैच के ये अधिकारी हैं और इनको अगले पांच वर्षों के लिए नियुक्त किया गया है लोक सेवा, संघ लोक सेवा आयोग में निदेशक के पद पर। ध्यान रखिएगा ये निदेशक हैं, ये चेयरमैन नहीं है, ठीक है ना। चेयरमैन मत कर देना गलती से, चेयरमैन मनोज सोनी है, ठीक है। स्थापना यूपीएससी की 1926 में हुई थी, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और मनोज सोनी जी इसके चेयरमैन या कहें अध्यक्ष हैं। ये थे टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चन आज के दिन से। साथियों आज एक बहुत ही खास जगह जा रहा हूं मैं, घर पर आए थे तो घर से ये पास में है तो इसलिए वहां पर जा रहे हैं। आप लोग गेस करके बताइएगा जो लोग पुराने स्टूडेंट हैं कि कहाँ पर जा रहे हैं। वैसे दिन में हो सकता है फोटोज वगैरह इंस्टाग्राम पर डाला जाए तो वहाँ पर भी आप चेक कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर ही हमें फॉलो कर सकते हैं और गेस कीजिएगा, देखते हैं कितने लोगों का सही होता है और मैं आपके कमेंट्स पढ़ता रहूँगा।
यहाँ पर कुछ प्रमुख नियुक्तियां हैं, इसको देख लेते हैं फटाफट से। हंसा मिश्रा जी संघ लोक सेवा आयोग में निदेशक नियुक्त किए गए हैं। संजय मुखर्जी को चुनाव आयोग ने पश्चिम बंगाल का नया डीजीपी नियुक्त किया है। एमबी राव भारतीय बैंक संघ यानी इंडियन बैंक एसोसिएशन के अध्यक्ष बने हैं और गोविंद ढोलकिया को सूरत डायमंड बोर्ड्स का नया अध्यक्ष बनाया गया है। वहीं कुमार वेंकट सुब्रमण्यम ये पीएनजी इंडिया कंपनी के सीईओ हैं। राहुल सिंह सीबीएसई के नए अध्यक्ष बने हैं। ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू नए चुनाव आयुक्त हैं और नायब सिंह सैनी को हरियाणा का नया मुख्यमंत्री बनाया गया है। इसके अलावा लास्ट बार एक बार फिर से आप जो है इसका फायदा उठाइए डिफरेंट प्रोग्राम का। कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? रॉबर्ट कोच ने की थी। अठारह सौ बयासी में इन्होंने लॉन्च किया था टीका। और कॉप 29 का आयोजन निम्न में से कहां पर किया गया? अजरबैजान में किया गया। आज आपको क्या बताना है? आज आपका क्वेश्चन है इराक में भारत का नया राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कल के वीडियो देखोगे जरूर आंसर करोगे। और गुयाना की राजधानी बता देना। दोनों क्वेश्चंस के बारे में जो भी डिटेल हो जरूर आंसर करिए। बहुत बहुत धन्यवाद साथियों यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। मिलेंगे अगली क्लास में अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।